तो आज की जो यह जाने के लिए है कि दिशासालियन के पेरेंट्स जो है वो अब यह कह रहे हैं कि उनकी बेटी को किसी ने मारा नहीं है वो खुद उपर से गिर रही है और यह एक्सिडेंटल डेथ है तो आज हम यही जानेगे कि उनका यह बयान क्यूं आ रहा है क्या खारण है इसकी पीछे और क्या रियालिटी है यह हम जानेगे स्टेट्मेंटल यहां पर आया है कम्यूनिकेशन का कार्ड कोई कम्यूनिकेट कर रहा है लगातार बातशीत हो रही है एमपरर है यहां पर तो कोई परसन है कोई वकील हो सकता है कोई पॉलिटिकल लीडर हो सकता है कोई ऐसा परसन हो सकता है जो उनको लगातार यहां पर कोई ऐसा स्टेट्मेंट देने के लिए कह रहा है क्योंकि एम्परर है और यहां पितिशसा अल्यान के पेरेंट्स दिख रहे हैं तो यहां पर कोई उन्हें गाइड कर रहा है रिलेटिव भी हो सकता है जो उन्हें यह कह रहा है कि वो इस मुसिबत से दूर रहें वो इसमें ना फसें two of cups आया है तो यहां definitely हो सकता है कि marriage से भी connected है उनकी घर में और भी उनके जो बच्चे हैं उनकी marriage marriage life में भी problems आ रही है हो सकता है कि उनके उपर भी pressure बनाया जा रहा है यहां पर उनकी opportunities को लिया जा रहा है या फिर कोई opportunity दी जा रही है यहां पर देखें तो blessings का card है तो हो सकता है कि कोई blessing उनको offer की जा रही है यहां पर ऐसा लग रहा है let's get more clarity demonic entity भी आई है यहां पर तो हो सकता है कि दिश्यसालियान के बारे में इसलिए भी वो चुप हैं कि वो नहीं चाते कि उनकी बेटी को के बारे में बहुत सारी बाते सामने आएं क्योंकि यहां पर demonic entity दिख रही है कोई devil दिख रहा है तो यहां पर ऐसा लगता है कि जब दिश्यसालियान की death की reality सामने आएगी तो बहुत बड़े-बड़े celebrities भी exposed हो सकते हैं यहां पर बहुत clearly सल्मान खान की भी energy लग रही है तो ऐसा लगता है कि वो यहां पर exposed हो सकता है और काफी सारी चीज़ें सामने आ सकते हैं कि contract जो था दिश्यसालियान का वो जिस company के साथ ता वो कहीं न कहीं सल्मान खान के भी connected थी तो यहां पर ऐसा लगता है कि ऐसे कुछ लोग सामने आ सकते हैं जिनके साथ कोई contract था दिश्यसालियान का यदि ऐसा होता है तो यहां पर threat है इनकी family के लिए और यहां पर काफी कुछ चीज़ें उनको बोली जा रही है इनके parents को दिश्यसालियान के parents को control में करने की कोशिश की जा रही है उनको लगता डराया भी ज कह सकते हैं कि उनका वैल वीशर है या फिर वैल वीशर भी नहीं है और यहां पर इनके पास कोई और option बच नहीं रहा है दिश्यसालियान के parents के पास क्योंकि यहां पर अगर आप देखें तो यह haunted house लग रहा है लगतार इनको दंकिया भी मिल रही है तो इस तरीके से इनकी इस समय हालत है तो इनके parents दिश्या के parents बहुत मजबूर है उनके पास कोई option यहां पर मुझे नहीं दिख रहा है कि है और पर तो यही message है कि दिश्यसालियान के parents को लगतार डराया जारा है धंकाया जारा काफी सारे लोग exposed हो सकते especially जिनके साथ कोई contract था दिश्यसालियान का contract था क्योंकि वही लोग यहां पर उसकी मृत्यू का कारण है उन्हीं लोगों की वज़े से दिश्यसालियान की मृत्यू हुई है तो यहां पर उसके parents को definitely डराया जा रहा है और एक चीज़ और यहां पर दिख रही है कि दिश्यसालियान की जब मृत्यू हुई है तो कोई energies है यहां पर कि कोई गाड़ी definitely है कोई car involved है इसमें और यहां से उसके बाद यह connect होता है SSR की मृत्यू से तो यहां पर दिश्यकी मृत्यू और SSR की मृत्यू दोनों ही connected है। अगर आप ये card देखें यहां पर तो यहां पर यह उनका सर्वेंट है और बाकी लोग को वाँ था यहां ऐसा ही लग रहे है कि SSR को मारनेके बाद उनको हैंग करने की कोशिश की गई थी उनका गला दवाने के बाद तो वही । सेम यह निक भी तो यह झार है worthless उपर से नीचे गिरी है, ऐसा लगता है कि उन्हें गाड़ी में लेकर आया गया था और उहां पर उन्हें फेक दिया गया था, तो यह दोनों ही जो मृत्यू हुई हैं, यह कनेक्टेड हैं, और यही सामने आएगा आने वाले समय में, तो इनके पेरेंट्स जो बोल रहे हैं, यह कहीं न कहीं किसी के प्रेशर में आके स्टेटमेंट दे रहे हैं, और वो सकता है, इनको काफी धंकियां भी मिल रही हैं, जिस वज़े से यह स्टेटमेंट यह लोग दे रहे हैं, तो यहां पर तो यही मेसेज है, कंटिनुईशन में देख सकते हैं, जो रूलिंग पार कि APP कि यहाँ बेटा है वो यह इस पर समय कि कहने पर ही चीजे हैं तो यह हमें अथ कि आ है तो यह आपर की क्या है रेअलीटी तो एस रियालीटी यही आ कि उनके पहुती स्वर्प्रेशर दे रहे हैं और हाँ पर दिशा सालियान की हत्या और एचसार की हत्या दोनों connected है दिशा सालियान जो है वो उपर से नीचे गिर कर उनकी मृत्यू नहीं हुई है ऐसा लगता है कि उन्हें मारने के बाद उनको गाड़ी से लाकर के वहाँ पे फेक दिया गया उस society के campus में वो उपर से नीचे नहीं गिरी है ऐसा यहाँ पर message में आ रहा है तो यह हमें आज यहाँ पर देखना था उम्मीद करती हूँ आपको थोड़ी clarity मिली होगी और जिनका भी प्रशन था उनको अपने सवाल का जवाब मिल गया होगा सब्सक्राइब कर लिजेगा इस चैनल को अगर आप इस चैनल पर नए है तो बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा तब ही आपको मेरे वीडियो के notifications मिलेंगे और परस्नलाइज डिडिंग के लिए आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं नमबर है 9899000366 जय श्री राम जय भारत